Welcome to Dream KBC GK. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर पृथ्वी के नीचे क्या है, हमारी धरती किस पर टिकी है, इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट लेके आए हूँ, रोचक तथ्य लेके आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। तो पृथ्वी के नीचे क्या है, हाँ, हमारी धरती किस पर टिकी है? अगर पृथ्वी के आर पार एक हॉल किया जाए तो नीचे क्या दिखाई देगा? यह सवाल सभी के मन में जरूर घूमता रहता है। इन्हीं सभी सवालों के जवाब आज वीडियो में, आज इस वीडियो में लेकर आए वीडियो। तो वीडियो में अंत तक बने रहे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। इन सभी सवालों के जवाब को जानने से पहले पृथ्वी की संरचना को समझना होगा। जैसा कि देखने पर हमें लगता है कि हमारी पृथ्वी समांतर चपटी है, लेकिन अंतरिक्ष अंतरिक्ष से देखने पर गोल दिखाई देती है और है भी, लेकिन पूर्णतः गोल भी नहीं है हमारी पृथ्वी। पूर्णतः गोल नहीं है हमारी पृथ्वी, यह अपने ध्रुवों पर थोड़ा चपटी है, ऑरेंज जैसा आकार है या अंडे जैसा आकार बोल सकते हैं। और अब पृथ्वी किस पर टिकी है इसके बारे में कई किंवदंतियाँ, कई दंत कथा कथाएं भी है तो प्रचलित है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो जो प्रचलित है वह यह है कि पृथ्वी शेषनाग के फन पर टिकी है। कुछ लोगों का मानना है कि पृथ्वी विशाल समुद्र में तैर रही है, लेकिन यह सब कुछ भ्रामक बातें हैं। वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे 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 हम अंधकार से निकलकर ज्ञान की ओर आते हैं तो पता चलता है कि पृथ्वी किसी शेषनाग के ऊपर नहीं बल्कि हवा में तैर रही है। परंतु यह कहना भी गलत होगा क्योंकि अंतरिक्ष में हवा ही मौजूद नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि पृथ्वी ब्रह्मांड में तैर रही है और अपने गुरुत्वाकर्षण बल से बंधी हुई है। आप इसका प्रत्यक्ष प्रमाण चंद्रमा को देखकर लगा सकते हैं। जिस प्रकार चंद्रमा अंतरिक्ष में तैरता हुआ दिखाई देता है, सेम उसी प्रकार पृथ्वी भी अंतरिक्ष में तैर रही है अपने गुरुत्वा गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। तो अंतरिक्ष से देखने पर यह साफ दिखाई देता है कि पृथ्वी और बाकी सभी ग्रह अंतरिक्ष में तैर रहे हैं और सूर्य की अनंत परिक्रमा कर रहे हैं। अगर पृथ्वी के आर पार होल किया जाए तो क्या होगा? तो इसका आंसर भी मैं आपको बताऊंगा। तो ऐसा करना तो वास्तव में संभव नहीं है, इम्पॉसिबल है ऐसा करना, क्योंकि अब तक पृथ्वी पर सबसे लंबा गड्ढा बारह हजार दो सौ बासठ मीटर, मतलब अप्रोक्स 12 किलोमीटर ही खोदा गया है जो रूस में है। रूस ने इसके बाद तापमान 300 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होने लगा। जो अगर वो जो 12 किलोमीटर तक खड्डा खोदा था तो उसके बाद तापमान बढ़ने लगा 300 डिग्री सेल्सियस से भी अधिक हो गया तो जो खुदाई के जो उपकरण थे वो पिघलने लगे। लेकिन चलिए कल्पना करें पृथ्वी के आर पार गड्ढा खोदने की, ऐसा करने के लिए हमें पृथ्वी के निम्न भागों को गुजरना होगा। तो यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा हूँ वो सारे सारे भागों से हमें गुजरना पड़ेगा, तभी पृथ्वी के आर पार गड्ढा होगा। तो भूपरपट्टी, पहले ऊपर का मेटल भूपरपट्टी आता है, क्रस्ट आता है, उसके बाद मेटल आता है, उसके बाद क्रोड आता है, आखिर में अंदर का भाग होता है वो आंतरिक क्रोड होता है। तो ये सारे भागों को खो, खोद के उसके दूसरी बार आप जा सकते हैं। सबसे पहले पृथ्वी के ऊपरी परत जिसे भूपरपट्टी को खोदना होगा, जिसकी औसत लंबाई 24 किलोमीटर तक है। जो पृथ्वी का ऊपर का जो भाग होता है भूपरपट्टी जिसे क्रस्ट कहते हैं, वो 24 किलोमीटर लंबा होता है, इसको पहले खोदना पड़ेगा। लेकिन इसकी लंबाई 5 से 70 किलोमीटर तक बदलती रहती है। जो ऊपर का जो 24 किलोमीटर भाग मैंने बताया, जो भूपरपट्टी क्रस्ट, वो पाँच से लेके seventy kilo five five letter के फाइव से लेके सेवेंटी किलोमीटर तक हो सकती है। पृथ्वी का यह भाग ठोस रूप में है। इसके बाद पृथ्वी की दूसरी परत जिसे मध्यवर्ती या मेटल कहा जाता है। सब पहले भूपरपट्टी वाला भा, भाग हम खोद डालेंगे, उसके बाद मेटल पार्ट आता है जिसकी लंबाई 2890 किलोमीटर होती है, नीचे गहराई तक फैली हुई है मेटल वाला भाग की लंबाई। पृथ्वी का यह मेटल भाग बेहद गाढ़ा गर्म लावा है, यहाँ संवहनीय धाराएं चलती है। इसे पार करने के बाद हम क्रोड पर पहुंच सकते हैं। जो 2890 किलोमीटर वाला दूसरा भाग खोदना पड़ेगा, उसके बाद हम क्रोड तक पहुंचते हैं। अब हम पृथ्वी के तीसरी परत में पहुंच जाएंगे जिसको क्रोड कहते हैं, इंग्लिश में क्रोर कहते हैं, कोर। और क्रोड की गहराई 2900 से 6371 किलोमीटर तक है। सोचिए, यह भाग ठोस है क्योंकि यहाँ दाब इतना ज्यादा है कि लोहे को पिघलने नहीं देती। क्रोड मुख्यतः लोहे और निकिल का बना हुआ है। तो ये तीनों भागों को हमें खोदना पड़ेगा, तब पृथ्वी के अंदरूनी सेंटर पॉइंट तक पहुंचेंगे। उसके बाद सेंटर पॉइंट से फिर से ये तीनों पार्ट को हमको खोदते खोदते दूसरी बार दूसरे दूसरी ओर निकलना पड़ेगा, तब जाके हम भारत में ये खड्डा खोदेंगे तो अफ्रीका में निकलेंगे। सोचिए, और जब यहाँ तक पहुंच गए हैं तो हमें अब उस पार जाने के लिए भी फिर से क्रमशः वही सभी परतों को पार करना रहेगा। इसके बाद हम किसी समुद्र या जमीन के किसी जगह निकलेंगे, जैसे कि यहाँ भारत में खड्डा खोदेंगे तो अफ्रीका में निकलेंगे डायरेक्ट। और इस प्रकार से हम देख पाएंगे कि जो हमारे ऊपर दिखाई देता है यानी कि आसमान, वही नीचे भी दिखाई देगा, नीचे भी आसमान दिखाई देगा और ऊपर भी आसमान दिखाई देगा अगर पृथ्वी के आर पार खड्डा खोदेंगे तो।
तो दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारी Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।